दोस्तों, क्या आप भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको डेली अपडेट होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं स्टॉक्स Education. यहाँ पे हम आपको डेली बेसिस पे अपडेट करते हैं कि स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है, कैसे एनालाइज करें, क्या क्या कैंडलस्टिक चार्ट होते हैं, सब कुछ डिटेल में एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो में डेली अपडेट्स देते रहते हैं। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कंपनी के डिटेल को।
दोस्तों, चार दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था जो कि आपको ये डिटेल देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप अगर आपने देखा होगा तो इसमें काफ़ी क्लियर मैंने बोला था कि कंपनी ने सपोर्ट ले लिया है, अब यहाँ से इस कंपनी में बाउंस बैक होता हुआ नजर आएगा। आज इस कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिला है, कंपनी सपोर्ट के बाद अगेन उठना स्टार्ट कर दिया है। तो ऐसे में जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं या फिर जो लोग इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं उनके लिए काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो ये अभी भी मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, बिल्कुल आप जाकर देख सकते हैं चार दिन पहले का ये वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज के डिटेल को। सबसे पहले अगर इस कंपनी के कैंडलस्टिक चार्ट को देखें तो आप देखेंगे जो वो सपोर्ट लेवल आपको देखने को मिला था वो ये पॉइंट आपको देखने को मिला था, और उसके बाद इस कंपनी में मूवमेंट अगेन आपको देखने को मिला। यह कंपनी आज सात परसेंट के आसपास की ग्रोथ के साथ क्लोजिंग लेता है। दोस्तों, अगर इस कंपनी के कैंडलस्टिक चार्ट को एनालाइज करें तो आप देखेंगे यह कंपनी एक्चुअल में चलना यहाँ से स्टार्ट किया था। इसके बाद इस कंपनी ने एक बड़ी ग्रोथ दिखाई, उसके बाद इस कंपनी में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिला, जो कि ये स्टेज आपको देखने को मिला। कंपनी सपोर्ट लेता है अपने प्रीवियस सपोर्ट लेवल के पास में, यानी इससे पहले भी यह कंपनी इस रेंज में सपोर्ट ले चुका है, यहाँ से बाउंस बैक करता है और आप देखेंगे इस कंपनी में अगेन आपको ग्रोथ देखना स्टार्ट हो चुका है। तो जो लोग इस कंपनी में फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं वो अपना स्टॉप लॉस लगाकर इस कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। स्टॉप लॉस की जो प्राइस होगी वो होगी ग्यारह रुपये बीस पैसे के पास में। और जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं वो अपना स्टॉप लॉस कंपनी में कंटिन्यू यानी कि अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हैं। ग्यारह रुपये बीस पैसे के आसपास जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए कंपनी को बाई किया है वो अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। जिन लोगों ने कंपनी को मिड टर्म या फिर लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर रखा है वो अपना भी स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएं, क्योंकि उनके लिए काफ़ी बड़ी दिक्कत होती है। दोस्तों, जिन लोगों ने मिड टर्म के लिए इस कंपनी को बाई कर रखा है वो अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं दस रुपये के पास में, और लॉन्ग टर्म वाले उसके थोड़ा सा नीचे यानी नौ रुपये पचास पैसे के आसपास अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंपनी को कंटिन्यू करके चल सकते हैं। दोस्तों, अगर इस कंपनी के आरएसआई लेवल की बात करें तो यहाँ पे 68.96 का डिटेल आपको देखने को मिलेगा, यानी कि कंपनी अभी भी काफ़ी बुलिश है। यहाँ से अगर यह कंपनी प्रीवियस हाई को ब्रेक करके इसके ऊपर निकलता है तो फिर इस कंपनी में एक बड़ी ग्रोथ अगेन आपको देखने को मिल जाएगा। तो जिन लोगों ने कंपनी को बाई कर रखा है होल्ड करें, स्टॉप लॉस को ट्रेल करें और कंपनी को आगे के लिए कंटिन्यू करें। जो इस कंपनी को बाई करना चाहते हैं बाई करें, अपना स्टॉप लॉस लगाएं और कंपनी को आगे के लिए कंटिन्यू करके चलें। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.